हरे कृष्णा, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको दिवाली पूजा की बहुत ही सरल विधि बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आप वर्किंग हैं या आपके बच्चे बहुत छोटे हैं या आप किसी भी ऐसे शहर में, किसी भी देश विदेश में आप रहते हैं जहाँ पे लक्ष्मी पूजा की बहुत सारी सामग्री आसानी से नहीं मिल पाती है, या फिर कई बार ऐसी स्थिति परिस्थिति भी बन जाती है कि हमारा पूजा करने का मन नहीं करता, लेकिन क्योंकि दीपावली बहुत ही बड़ा त्यौहार होता है तो पूजा तो हमें ज़रूर से करनी है। तो बहुत ही सरल विधि बताने वाली हूँ मैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, दिवाली की शाम को स्नान आदि करने के बाद उत्तर या पूर्व की दिशा में एक चौकी लगा लें। आप अगर चौकी नहीं लगाना चाहते हैं तो घर के मंदिर को ही अच्छे से साफ करके घर के मंदिर में भी आप ये पूजन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए, सभी के घर में लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति, फ़ोटो या कैलेंडर तो होता ही है, तो आप उन्हें पूजा में रखें। अगर मिट्टी की मूर्ति है तो उन्हें रखें, अगर किसी धातु की मूर्ति है जैसे पीतल की, चांदी की, अष्टधातु की, तो आप उन्हें स्नान ज़रूर से करा लें। तो मैं यहाँ पे सभी को गंगा जल छिड़क के शुद्ध कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरे पास एक कमेंट आया था कि दीपावली सिर्फ अमीरों का त्यौहार होता है, हम गरीबों की कैसी दीपावली। तो जी नहीं, ऐसा नहीं है। माँ के लिए हर बच्चा बराबर ही होता है। हो सकता है बच्चों के मन में ये बात आ जाए कि ये अमीर है, हम गरीब हैं, लेकिन माँ के लिए उसके बच्चे सभी प्यारे होते हैं। बस आपको माँ का स्वागत करना है। बहुत भव्य रूप में ना कर सकें तो भी छोटे से रूप में हमें देवी का पूजन जरूर करना है। तो यहाँ पे देखिए, एक मिट्टी का दिया हमने लिया है, इसमें रुई की लंबी बाती लगाई है। अब आपके पास तिल का तेल हो, सरसों का तेल हो या घी हो, ठीक है, आप किसी से भी दिया प्रज्वलित कर सकते हैं। और दिए को हमने जो स्वास्तिक बनाया है चावलों से, इसके ऊपर हम रख देंगे। अच्छा, ये दीपक आप थोड़ा बड़ा लें और इसमें घी या तेल आप इतना भर दें कि ये दिया पूरी रात जलता रहे, क्योंकि दिवाली की रात घर के मंदिर में अंधकार नहीं होना चाहिए। एक दीपक तो माता लक्ष्मी के निमित्त जलना चाहिए। और अगर आप स्वास्तिक भी नहीं बनाना चाहते हैं तो थोड़े से प्लेट में या कटोरी में आप चावल रख लें, उसके ऊपर भी आप दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। तो हमने देखिए धूप दीप जला लिया है और अब हम पूजन शुरू करेंगे। तो अब हम सभी को चंदन, रोली, अक्षत चढ़ाएंगे, सबका तिलक करेंगे, ठीक है। और क्योंकि मैं बिना कलश स्थापना के आपको ये पूजा बता रही हूँ, अगर आप कलश स्थापना करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो कलश स्थापना के बारे में मैं अपनी कई सारी वीडियो में बता चुकी हूँ, ठीक है।
तो ये एक ही वीडियो कई सारे लोगों के काम आने वाला है। जैसे मान लीजिए आप घर से बाहर कहीं जॉब करते हैं, ठीक है, आप घर नहीं आ पाए हैं, आपको छुट्टी नहीं मिली है, आप hostal में रहते हैं, पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, तो भी आप इस सूक्ष्म विधि से दीपावली पर लक्ष्मी पूजन कर सकते हैं। और देखिए रही बात सामग्री की, तो जो आपसे आसानी से उपलब्ध हो जाए आप उतनी ही सामग्री में पूजन करें। कभी भी पूजा के लिए हमें किसी से कर्जा नहीं लेना है, उधार नहीं लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमने सबको तिलक कर दिया, वस्त्र रूपी कलावा हम अर्पित कर रहे हैं। अगर आपके पास चुनरी है तो माता को आप चुनरी चढ़ा सकते हैं। उसके बाद देखिए कहते हैं कि दीपावली पर माता लक्ष्मी को कमल के फूल चढ़ाना अति आवश्यक होता है, पर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कमल के फूल सभी के पास हों, तो आपको जो फूल आसानी से मिल जाएं आप वो माता को अर्पित करें। गुलाब की पंखुड़ी इस तरह से चढ़ाएं माता को। गुलाब की पंखुड़ी माता को बेहद प्रिय होती हैं, ठीक है। तो आप पीले फूल, गुलाबी फूल, लाल फूल जो आपको मिल जाएं उन्हें आप अर्पित करें। तो देखिए वैसे तो दिवाली पूजन जितने वैभवपूर्ण तरीके से किया जाता है उतना अच्छा होता है, लेकिन हर सामग्री सभी के पास हो ऐसा तो ज़रूरी नहीं। तो जो आपके पास है अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप वैसे पूजन करें। इसके बाद देखिए दीपक में हमने दो गुलाब की पंखुड़ी डाल दी हैं। तो दीपक में आप सिक्का डाल सकते हैं, कौड़ी डाल सकते हैं, ठीक है, अक्षत डाल सकते हैं, जो आपके पास हो, क्योंकि खाली दीपक दिवाली पे नहीं जलाया जाता। इसके बाद हम भोग अर्पित करेंगे। तो भोग तो भोग में आप आज के दिन kheel batashe खिलौने का भोग ज़रूर लगाएं और पंचमेवे का भोग लगा सकते हैं, मिठाई का भोग लगा सकते हैं। अगर मिठाई नहीं है तो kheel batashe का भोग लगा दें, ठीक है। अगर kheel batashe नहीं है आपके पास, आप किसी ऐसी जगह पर रहते हैं तो आप मिठाई का, मेवे का, फलों का भोग लगा सकते हैं, या फिर घर पर आप दूध से बनी खीर का भोग लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए दिवाली पूजा में थोड़ा सा सूखा खड़ा धनिया आप माता के पास ज़रूर से रखें और एक पात्र में जल भर के रख देंगे, ठीक है। और इसके अलावा आपके पास सोने चांदी के सिक्के हों, लक्ष्मी कारक चीज़ें हों, जैसे कौड़ी, कमलगट्टे या गोमती चक्र हो, या फिर पीली हल्दी की गांठ आप ले सकते हैं, सिक्का, सुपारी, ये चीज़ें रख के पूजन किया जाता है। कुछ ना हो तो कुछ दक्षिणा आप रख लें, जैसे पचास रुपये, सौ रुपये, बीस रुपये, ठीक है, जो भी आपके पास हो, और आप इसे पूजा के बाद अपने लॉकर में रखें, ठीक है, क्योंकि माता लक्ष्मी की पूजा में रखे गए पैसों का दान बाहर नहीं किया जाता है, इस चीज़ का ध्यान रखें। इसके बाद देखिए दोनों हाथों में आप इस तरह से खील ले लें और खील से आप माता के ऊपर वर्षा करें और माता से विनती करें कि हे माँ, जैसे हम आपके ऊपर खीलों की वर्षा कर रहे हैं वैसे हमारे ऊपर आप धन की वर्षा करें। ऐसा करने से माता बहुत प्रसन्न होती हैं।
तो अगर आपके पास खील नहीं है तो फिर आप फूल भी ले सकते हैं, गुलाब की पंखुड़ियाँ आप ले लें, ठीक है। इसके बाद हम करेंगे आरती। तो आरती आप या तो अलग से एक दीपक जला लें या फिर आप कपूर से आरती कर सकते हैं, लेकिन जो दीपक हमने जला के रखा है ना वो हमें नहीं उठाना है जगह से, ठीक है। और आरती से पहले आप लक्ष्मी चालीसा का पाठ कर सकते हैं या कोई भी पाठ, श्री सूक्त का पाठ आपको आता है वो आप कर सकते हैं। उसके बाद आरती करें घर के सभी लोग मिलके और कम से कम एक माला लक्ष्मी जी के मंत्र की ज़रूर से जाप करें। और इसके अलावा क्योंकि अमावस्या तिथि में दीपावली मनाई जाती है तो रात के समय आप हवन कर सकते हैं। लक्ष्मी जी के लिए खीर से हवन कर सकते हैं या फिर जो कमल गट्टे के बीज होते हैं उन्हें घी में डुबो के आप आहुति दे सकते हैं। तो इस तरह से पूजा और हवन करने से माता रानी खूब कृपा करती हैं और पूरी साल घर में धन की बरकत रहती है, स्थायी लक्ष्मी का वास रहता है। तो अगर हमारे पास कोई सामग्री नहीं है तो भी हमें मन में कोई दुविधा नहीं रखनी है। जो है जितना है माता की कृपा से उसी में हमें माता लक्ष्मी का पूजन करना है। और दियों का त्यौहार है दीपावली, तो दिए ज़रूर जलाएं तुलसी जी में, घर की दहलीज पे, घर की छत पे, आपके घर के पास कोई मंदिर हो वहाँ पे भी आप दिया जला सकते हैं। घर के किसी भी कोने में अंधकार ना रहने दें। और पूजा में रही कमियों के लिए माता से क्षमा याचना ज़रूर कर लें और अपनी मनोकामना माता से बोल दें। तो फ्रेंड्स, पूजा की बहुत ही सूक्ष्म विधि हमने आपको बताई है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर से करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।